इस वक्त दुनिया के सामने सबसे बड़ा संकर्ट कोरोना वाइरस है इसके संकर्मन को रोकने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनता कर्फ्यू के तहत लोगों को घरों से बहां ना निकलने की अपील की ताकि लोग अपने घरों में ही रहें और बहुत हथ तक इस वाइरस से बचाव हो सके इसका असर मध्य प्रधेश में व्यापक पैमाने पर देखने को मिल रहा है राजधानी भूपाल समेद प्रधेश के लगबग हर शहर और कजबे की गली सड़कों पर सननाटा पसरा हुआ है महीं मध्य प्रधेश के धार जिले में भी जनता कर असर देखने को मिला धार के ग्राम घटा बिलोद वर लेबड में भी व्यापारियों ने अपनी दुकाने बंद रखी वहीं ग्राम लेबड में रविवार को लगने वाले सापता ही खाट बजार भी पूरी तरीके से बंद रहे बतादे कि ग्राम लेविड में प्रमुक तोर पर इंदोयर एहंदबाद मार्ग महू नीमच आइवे के साथ लेविड मानपूर आइवे होने की कारण रोजाना ली हजारों की तादाद में वहनों का आवागमन एवं बस के साथ यात्रियों का आवागमन लगा रहता है लेकिन जंता कर्फ्यू की कारण धार जिले में पूरी तरह से बसों का आवागमन बंद रहा जिसके चलते ग्राम की मार्क पूरी तरह से संसान होने की कारण सरके खाली रही कराम पंचार लेविट के सचीव द्वारा शनिवार को ही गाओं में सभी व्यापारी के रहना दुकान होटल वा अने दुकानदारों को सूचना दिलवा दी गए थी कि रविवार को अपने दुकाने बंद रखे और साथ से नौ बजी तक अपने घरों में ही रहे ताकि इस कोरोना वाइरस से बच सके धाल से श्याम मंगल की विशेश रिपोर्ट घर में ही रहेंगे जिसको लेकर घाटा लोग में भी इसका असर देखने को मिला घाटा वी लोग में भी सुबह से ही व्यापर योंने अपनी दुकाने बंद रखी जिसको लेकर पूरा मार्केट बन रहा प्रसासन के दुवारा यहाँ पर दारह 145 भी लगाए गई गई है जिसको यहाँ पर बसों का आना भी बंद है यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से पूरा बजार बंद है एक भी दुकान नहीं खुली है यहाँ पर भारत सरकार के दवारा सिर्फ है आपकाली वालों को ही जगे दी गई है जिसमें मेडिकल है मेडिकल यहाँ पर पूरी तरह सब्सक्राइब लगता है लेकिन तोरोनो वाइरस के चक्कर में और जनता कर्जू के कारण लेवर का हाड भी प्रसासन वा ग्राम पंचाथ लेवर के द्वारा फूरी तरह से बंद कर दिया गया है लेवर से श्याम मंगल की विशेश रिपोर्ट जनता और व्यापारी वर्गत्वारा इन सब चीज़ों को जानुपता बतोर अपने प्रतिष्ठानों को और शेत्र में लोगत्वारा गर्मे रहे के इस परकार से पूरे तरीके से सरयोग कटे हुए बंद किया गया है